हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel CompetitiveFunda पर। तो दोस्तों आज मैं बहुत ही मोस्ट अवेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो की बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे थे कि sir best books for UPSI, यानी UPSI का जो एग्ज़ाम होता है दोस्तों उसमें कौन-कौन सी बुक्स जो है अच्छी रहेंगी, उन सब बुक्स के बारे में बहुत सारे लोग मुझे बार-बार कमेंट कर रहे थे और बार-बार पूछ रहे थे कि सर जीएस के लिए बुक बताइए, रीजनिंग के लिए, मैथ्स के लिए। तो मैंने ये एक वीडियो बनाया है, इसमें मैं सारे सेक्शंस जो कि UPSI के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं उनके लिए मैंने जो है कुछ बेस्ट बुक जो है सर्च की हैं, खुद से उनको देखा भी है और मुझे लगता है ये बुक जो हैं बेस्ट हैं अगर आप UPSI की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कि UPSI का एग्ज़ाम पैटर्न क्या है। तो पैटर्न के लिए दोस्तों मैंने सिलेबस और जितनी भी जो भी प्रक्रिया होती है UPSI के लिए उससे रिलेटेड मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया हुआ है और अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, वो वीडियो आपको वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। और UPSI 2019 से संबंधित मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो उस प्लेलिस्ट को भी आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, उसमें आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। 2019 यानी UPSI की जो नई भर्ती आने वाली है उसके लिए इम्पोर्टेंट जितनी भी मेरी पुरानी वीडियोस हैं वो सारी आपको वहाँ मिल जाएंगी। उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी हैं और प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी है और जो एग्ज़ाम पैटर्न कैसा रहता है, क्या-क्या प्रक्रिया होती है, मेडिकल कैसे होता है, उन सभी से रिलेटेड मैंने सारी वीडियोज़ उस प्लेलिस्ट के अंदर डाली हुई हैं। तो प्लीज़ आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे एग्ज़ाम पैटर्न, तो इसमें क्या होता है, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होता है, ऑनलाइन टेस्ट होता है कंप्यूटर पे, और इसमें जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों वो 160 क्वेश्चन होते हैं। चार सेक्शन रहते हैं, चारों सेक्शन में चालीस चालीस मार्क, चालीस चालीस क्वेश्चन रहते हैं और हर एक क्वेश्चन जो है ढाई मार्क्स का होता है। इस तरह से पूरा जो ओवरऑल पेपर होता है वो 400 मार्क्स का रहता है। दो घंटे का पेपर होता है यानी 120 मिनट, और इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग अभी तक नहीं रहती है। अब नई भर्ती आएगी, हो सकता है उसमें ना हो, लेकिन मैं ये सारी चीज़ें जो है पुराने जो 2016 की भर्ती थी उसके आधार पर आपको बताने वाला हूँ। इसमें दोस्तों जो पेपर होता है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होता है, यानी जो क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ स्क्रीन पे शो करेगा उसमें क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में होगा। तो आप इस चीज़ को लेकर बिल्कुल परेशान मत होइएगा कि आप हिंदी मीडियम से हैं या इंग्लिश मीडियम से, आपको वहाँ पर क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में दिखाई देगा, ठीक है। और अगला फिर अब बात कर लेते हैं कि क्या क्या सेक्शन होते हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो इसमें चार सेक्शन रहते हैं दोस्तों, चारों सेक्शन में चालीस चालीस क्वेश्चन होते हैं। पहला सेक्शन जनरल हिंदी का, जिसमें चालीस क्वेश्चन, ढाई मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है और सौ मार्क्स का टोटल सेक्शन होता है। और लॉ कॉन्स्टिट्यूशन और जनरल नॉलेज की बात करें तो इसमें जो क्वेश्चन रहते हैं वो चालीस रहते हैं, चौबीस रहते हैं लॉ कॉन्स्टिट्यूशन के और जनरल नॉलेज के रहते हैं सिक्सटीन। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, मैं आपको बता दूँ। आप अगर पिछली साल का आपने अगर पेपर देखा होगा तो उसमें आप यहाँ पर थोड़ा वेरिएशन रहता है, ये ज़रूरी नहीं है कि इतना ही ऐसा ही रहे, ठीक है। तो यहाँ पर जीके के कभी ज़्यादा भी हो सकते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन के कम भी हो सकते हैं, तो ऐसा हो सकता है। यहाँ पर भी सौ मार्क्स का ये सेक्शन रहता है। उसके बाद न्यूमेरिकल मेंटल एबिलिटी, जिसमें चालीस क्वेश्चन रहते हैं और सौ मार्क्स का पूरा सेक्शन होता है, यानी ढाई नंबर का एक क्वेश्चन। और mental ability test, intelligence test और टेस्ट ऑफ रीजनिंग, यानी रीजनिंग का जो सेक्शन है वो चालीस क्वेश्चन होते हैं और हंड्रेड मार्क्स के, तो इसमें भी हर एक क्वेश्चन ढाई मार्क्स का होता है। तो दोस्तों ये चारों सेक्शन होते हैं। सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि आपको हर एक सेक्शन में फिफ्टी परसेंट जो है क्वालिफाई करना होता है, यानी हर सेक्शन में आपको जो अपने मार्क्स हैं वो फिफ्टी लेके आने हैं, यानी आधे मार्क्स लेके आने हैं और आपको हर एक सेक्शन में क्वालिफाई करना है और आपको जो है फिर आपको जो है आगे भेजा जाएगा प्रक्रिया के लिए और उसके बाद आपको फाइनल मेरिट के तहत आपको सिलेक्ट किया जाएगा अगर जिसके मार्क्स ज़्यादा होंगे। तो चलिए सबसे पहले हम सेक्शन वन की बात कर लेते हैं, यानी सामान्य हिंदी, जनरल हिंदी। तो इसके लिए कौन-कौन सी बुक्स जो हैं बेटर रहेंगी बहुत ही। तो दोस्तों मैंने जो बुक्स पढ़ी हैं और मैंने देखा है और सभी बुक्स को मैंने देखा है, मुझे जो बेस्ट लगती है मैंने आपको बताया है, बताना है इसमें। तो आप देखिए सबसे पहली जो बुक है दोस्तों वो है आधुनिक हिंदी व्याकरण और रचना। ये वासुदेव नंदन प्रसाद की बुक है, बहुत ही अच्छी बुक है हिंदी के लिए। दोस्तों मैंने इसको देखा है, बहुत ही अच्छी बुक है। इसको अगर आप इसको परचेज़ कर लीजिए अगर आपके पास हिंदी की कोई और बुक नहीं है। और इसके सिवाय मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये अरिहंत की हिंदी की बुक है, अगर आपके पास ये है तो आपको कोई और बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगला एक बुक है दोस्तों वो है लूसेंट की हिंदी व्याकरण। तो दोस्तों ये तीन बुक हैं और तीनों में से अगर आपके पास कोई भी बुक है तो आप एक कोई सी बुक इनमें से अगर है तो आपको कोई नई बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इन तीनों बुक को देखा, तीनों बुक बहुत अच्छी हैं हिंदी के पर्पज़ से और ये बेस्ट बुक हैं। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको परचेज़ कर लीजिए, वरना अगर इनमें से कोई भी आपके पास है तो आपको कोई और बुक लेने की ज़रूरत नहीं होगी। दोस्तों अगर कोई भी बुक आप इनमें से परचेज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसको अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, वहाँ से आप इनको परचेज कर सकते हैं और बहुत ही कम कीमत में वहाँ पर आपको ये बुक्स मिल जाएंगी। तो आगे हम दोस्तों देखते हैं सामान्य ज्ञान की बात। तो जनरल नॉलेज का जो सेक्शन है उसके लिए कौन-कौन सी बुक, तो दोस्तों ये सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक है और ये हर एक जो अभ्यर्थी है जो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहा है उसके पास होती है लूसेंट। लूसेंट सामान्य ज्ञान की जो बुक है वो अगर आपने नहीं खरीदी है तो आप प्लीज़ इसे खरीद लीजिए। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से ये बुक आप खरीद सकते हैं। तो दोस्तों इस सबसे पहले तो आप ये बुक खरीद लीजिए अगर आपके पास नहीं है। दूसरा, आपको एक जो घटना चक्र की आती है उत्तर प्रदेश तथ्यसार, ये हमेशा अपडेट होती रहती है टाइम टू टाइम, तो ये आप जो है इसका नया एडिशन जो भी होगा आप जाके वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं बुक स्टोर से, या फिर आप इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, उसको भी आप वहाँ से ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। तो ये दोनों बुक जीके के लिए बेस्ट हैं, इनको आप अगर पढ़ लेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस इसी में से देखने को मिलेंगे। अगला है दोस्तों संविधान, यानी भारतीय संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है इससे इसमें कौन सी बुक आपके लिए सही रहेगी। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है घटना चक्र की जीएस पॉइंटर आती है, राज्य व्यवस्था और शासन, ये भी आपके लिए बेस्ट है। बाकी तो मैंने आपको लूसेंट बताया ही हुआ है, उसमें भी आपको बहुत सारे संविधान से रिलेटेड तो ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो आपको लूसेंट से मिल जाएंगे। उसके बाद थोड़ा एक्स्ट्रा आप पढ़ सकते हैं, ये घटना चक्र आप पढ़ सकते हैं, और इसमें थोड़ा बहुत और एक्स्ट्रा आप जो भी है बहुत सारे आपके नोट्स वगैरह हैं उनसे पढ़ सकते हैं। और आप हमारे फेसबुक ग्रुप को और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैं इससे रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट नोट्स जो होते हैं मैं वहाँ पर प्रोवाइड कराता रहता हूँ। तो और जब भी आने वाले एग्ज़ाम के लिए जो भी नए नए मटेरियल होता है वो भी मैं वहाँ प्रोवाइड कराता रहूँगा, तो प्लीज़ आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगला हम बात करें लॉ मूल विधि। तो दोस्तों इसके लिए कोई अभी आ, आ, मुझे जो बुक अभी मिली है मैंने आपको ये बोल दिखाने वाला हूँ। ये उस समय 2018 में आ, थी संविधान और मूल विधि के लिए घटना चक्र की तरफ से। तो ऐसे ही बुक है, आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। शायद ये अब ना मिले आपको मार्केट में, क्योंकि अब जब भी नई वैकेंसी आएगी तो वो 2019 के लिए नई बुक घटना चक्र की तरफ से आपको आए, आएगी, लेकिन आप इसको पढ़ सकते हैं। और उसके बाद आप जो है ये बुक आती है यूथ कंपटीशन की, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं मूल विधि से संबंधित, और एक ये है बुक, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी बुक हैं आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, और मूल विधि के लिए ये सारी चीज़ें हैं। बाकी का मैं जो है इनके लिए आ, कुछ मेरे पास नोट्स हैं दोस्तों, तो वो मैं आपको अपने फेसबुक ग्रुप और टेलीग्राम चैनल जो है वहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो प्लीज़ आप उनको ज्वाइन कर लीजिए। और टाइम टू टाइम जैसे वैकेंसी आएगी उसके बाद सिलेबस को देखते हुए तरह तरह के जो नोट्स होंगे मैं आपको अपने चैनल और फेसबुक ग्रुप पर प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो अगली हम बात कर लेते हैं संख्यात्मक योग्यता यानी न्यूमेरिकल एबिलिटी। जो मैथ का सेक्शन है दोस्तों उसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसके लिए कौन सी बुक बेस्ट रहेगी। तो अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आप आर एस अग्रवाल की जो बुक है एस चांद की, उसको आप ले सकते हैं, और बहुत सारे अभ्यर्थियों के पास ये बुक ऑलरेडी होगी और ये ठीक बुक है।
मैं मानता हूँ अगर आपने इसको अच्छे से कर लिया, जो चैप्टर है मैंने आपको सिलेबस के बारे में पहले अपनी पुरानी वीडियो में बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो वहाँ से आप सिलेबस नोट करिए, वो सिलेबस को देखते हुए इस बुक से आप पढ़ने की कोशिश कीजिए, उन्हीं चैप्टर्स को तैयार कीजिए। अभी बहुत लंबा समय है, आप इनसे अगर जो है चैप्टर वाइज तैयारी करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपके जो है बहुत ही आसानी से आप UPSI 2016 में सिलेक्ट होंगे। और आगे हम बात करें अगर इंग्लिश के, अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आपके लिए ये बुक बेस्ट रहेगी। ये भी एस चंद आर एस अग्रवाल की है, ये इंग्लिश वर्जन है, ठीक है। तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। इन दोनों बुक्स के जो लिंक हैं वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप इनको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। और अगला हम बात करें तार्किक क्षमता यानी रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग के लिए दोस्तों दो बुक मैंने रखी हुई हैं। इसमें एक है अरिहंत की मास्टर रीजनिंग बुक। दोस्तों ये बुक हिंदी मीडियम वालों के लिए बेस्ट है और इसमें वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिक यानी तीनों के बारे में दिया हुआ है। ये बुक दोस्तों वो बुक है जो स्टैंडर्ड बुक है रीजनिंग की। कोई भी आप एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें रीजनिंग सेक्शन होता है तो इस बुक से आपको हर एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो ये स्टैंडर्ड बुक है। और अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप ये आर एस अग्रवाल की जो एस चंद वाली बुक है नॉन वर्बल वर्बल रीजनिंग की, ये आप जो है परचेज कर सकते हैं। तो दोनों ही बुक बहुत ही अच्छी हैं, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। तो आप इनमें से जो भी आपको बेस्ट लगे आप परचेज़ कर सकते हैं और इनका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप इनको परचेज़ कर लीजिए। और आगे हम बात करें लास्ट में तो दोस्तों इतना सारा कुछ अभी मैं आपको बुक्स बता रहा हूँ, तो इनको आप अगर अभी से परचेज़ करके पढ़ते रहिए, जैसे ही वैकेंसी आएगी उसके बाद कुछ हमें अपडेट मिलेगा और तब तक आप अगर अपनी प्रिपरेशन कर चुके होंगे तो फाइनली आपको उस समय जो है कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने होंगे, क्योंकि दोस्तों उससे आपको एक आइडिया लग जाता है कि किस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। आपने जितना सारा पढ़ा है वो तो है ही, उससे हटके अगर एक दो टॉपिक रह जाते हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो भी आपको पता चलते रहते हैं। और बाकी मैं आपको अपने चैनल पर सारी अपडेट देता रहूँगा, जो भी नए नए टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी मैं आपको बताता रहूँगा। फिलहाल तो आप इतने ये बुक्स अगर आपके पास नहीं है तो आप इनको परचेज करिए, और अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक बुक है, ठीक है, हर सेक्शन में आपको एटलीस्ट एक एक बुक आपके पास होनी चाहिए और आपको इनसे आप अभी से अपनी तैयारी करते रहिए। तो दोस्तों इन बुक्स को अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो इनके लिए मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन। बहुत ही जो है ऑनलाइन आपको मार्केट से सस्ता पड़ता है, कहीं ना कहीं जो जितना डिस्काउंट मिलता है उससे अच्छा आपको अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे डिस्काउंट मिल जाता है। तो उनका जो लिंक है बुक्स का परचेज करने का मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगला हम बात करें, अगर आप स्टडी नोट्स चाहते हैं या फिर किसी भी तरह एग्ज़ाम से रिलेटेड मटेरियल चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे फेसबुक और टेलीग्राम जो चैनल है, फेसबुक ग्रुप है, उनको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। उसको ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें और इनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। दोस्तों ये वीडियो मैं बहुत ही टाइम से बनाने वाला था, लेकिन मुझे टाइम इसलिए लग रहा था क्योंकि मैं पहले सारी बुक्स को देखना चाहता था कि जो जो बुक्स मैं रिकमेंडेड कर रहा हूँ वो बेस्ट हैं या नहीं, क्योंकि बहुत सारी मैंने देखी हुई थी और इतनी सारी बुक्स को देखने के बाद मैंने सब में कंपेयर करने के बाद ये वीडियो बनाया है। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस पर लाइक करिए और मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप लोग इस पर हंड्रेड प्लस लाइक मुझे इस वीडियो पे ज़रूर देंगे। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पे लाइक करिए और हमारी पुरानी जो UPSI से संबंधित वीडियो हैं उनको देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। वहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा upsi 2019 से संबंधित, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें कि कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं और एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है, कैसा सिलेबस होता है, मेडिकल कैसे होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है। तो उस ऊपर वाली प्लेलिस्ट को आप ज़रूर देख लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी कर दीजिए ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ सकें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली हमारी किसी भी वीडियो को आप मिस ना कर पाएँ। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।